क्यों हम dashboards को वही पुराने बोरिंग लुक में डेवलप करते हैं, जबकि हम कुछ ऐसा भी कर सकते हैं। तो आप सबसे ऊपर अगर देखोगे, मैंने एक टाइटल डाला है, उसके पीछे डाला है एक ड्रॉप डाउन बटन, जिसके क्लिक करने पे हमारा ड्रॉप डाउन ओपन होगा, जिसमें हमने सारे फिल्टर सेट कर दिए। तो ये भी आज हम बिल्ड करने वाले हैं इस वीडियो में। फिर उसी में अगर आपकी नज़र नीचे जाएगी तो आपको दिखेगा ये सर्च बार, जहां हम सर्च करेंगे और हमें हमारे सर्च के अकॉर्डिंग वैल्यूज़ नज़र आएंगी। उसके बाद राइट में देखोगे आपकी नज़र जाएगी तो मैंने लगाए दो एरो बटन। एक वाले एरो बटन से मेरी स्लाइड चेंज होगी, दूसरे वाले से बैक जाएगी। मीन्स मैं जब राइट वाले पे क्लिक करूँगा तो मेरी नेक्स्ट वाली स्लाइड आएगी, अगर लेफ्ट वाले पे क्लिक करूँगा तो मेरी प्रीवियस वाली स्लाइड आएगी। तो यहाँ पे आप इस वीडियो में तीन स्लाइड्स बनाना सीखोगे। तो हमने यहाँ तीन स्लाइड्स बनाई हैं, मीन्स तीन स्लाइड्स अलग-अलग। अगर आपके तीन स्लाइड्स हैं आप बना सकते हो। तो एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ तीन स्लाइड्स रखी हैं, आप चार पाँच छः सात आठ नौ दस जितनी भी हो बना सकते हो। तो हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल सेट कर लिया है, एक डिज़ाइन सेट कर दी है जिसको आप अपनी dashboards में अप्लाई कर सकते हो। तो और एक बात, अगर किसी का चैनल बहुत बड़ा होता है उसकी वीडियोस हमें रेगुलर सजेशंस में दिखती हैं और देखने को मिलती हैं, और मेरा चैनल है बहुत छोटा तो मे भी हमारी आगे आने वाली वीडियोस आपके सजेशंस पे ना आए या आपसे मिस हो जाएं। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, ताकि यूट्यूब को पता लग सके कि हमें आपको वो वीडियो दिखानी है। तो नीचे लाल बटन पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो हमारी आगे आने वाली वीडियोस के लिए। तब तक के लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो करंट ईयर सेल मेजर पे जाके हम उस मेजर को चूज़ कर लेंगे, फिर हम उसको कार्ड वाले विजुअल में चेंज करेंगे। उसके बाद हम उसको करेंगे रीनेम। रीनेम करने के बाद हम क्या करेंगे, इसके साइज़ को चेंज करेंगे और मैं ये बोरिंग प्रोसेस हटा के सारे नंबर्स डाल दूंगा। आप अपने नंबर्स अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। उसके बाद हम इनको सारों को एक साथ सेलेक्ट करके इनके फॉन्ट साइज़ को चेंज करेंगे, इनको थोड़ा बोल्ड करेंगे।
और इनको अपने हिसाब से मैनिपुलेट करेंगे ताकि ये अच्छा लुक दे सके। तो आप हमेशा टेक्स्ट के साथ खेलो, टेक्स्ट के साथ जितना खेलोगे, जितने रिलेटेड टेक्स्ट रखोगे थीम के अकॉर्डिंग आपकी डिज़ाइन उतनी क्रिएटिव लगेगी। तो हम अपना टेक्स्ट अपने अकॉर्डिंग रख लेते हैं। और यहाँ पे मैंने यूज़ किया डार्क कलर मेरे मेन नंबर्स के लिए और कैटेगरी के लिए मैंने हल्का ग्रे कलर, जो मेरे नंबर्स ज़्यादा हाईलाइट हो इसलिए। फिर चलते हैं आइकन्स पे। तो आइकन पे हम ऑलरेडी एक वीडियो डाल चुके हैं जहाँ से आप बेहतरीन आइकन्स डाउनलोड कर सकते हो। अभी के लिए मैं एक आइकन सेट करूँगा, आप सारे आइकन जब आप चूज़ कर लोगे आपको कुछ रिजल्ट ऐसा मिलेगा। उसके बाद आइकन्स को डालने के बाद हम चलेंगे हमारे बॉटम विजुअल्स पे। उसमें वन बाई वन हम तीन विजुअल्स क्रिएट कर लेंगे जो आपने इंट्रो में देखा होगा। तो उनको क्रिएट करने के बाद हम उसमें से कुछ चीज़ें रिमूव कर देंगे लाइक टाइटल्स और जो मेरे एक्सेस हैं उनको, क्योंकि मुझे इस डिज़ाइन में क्लियरिटी चाहिए। तो मैं धीरे धीरे उस प्रोसेस की तरफ बढ़ूँगा और उनको रिमूव करूँगा, चार्ट्स को अपने अकॉर्डिंग सेट करूँगा। फिर जब एंड रिजल्ट आपको दिखेगा तो वो बहुत अमेजिंग होगा, बहुत सिंपल होगा। तो मैंने इस डिज़ाइन को थोड़ा सा सिंप्लिसिटी रखने की कोशिश की है, जिस वजह से मैंने ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें डिसेबल रखी हैं। तो फिर मैंने सारे लेजेंड का और उनका नेम चेंज कर दिया और टाइटल्स को ऑफ कर दिया। तो उसके बाद हमारा रिज़ल्ट हमारे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बढ़ता चला जाएगा। अगर आप देखोगे तो आपको भी ऐसे ही करना है, हमेशा चीज़ों को क्लीन रखें। जब आपका dashboard बहुत क्लीन होगा और आपके डिज़ाइंस क्लीन डिज़ाइंस क्लीन दिखेंगी तो वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगी। ज़्यादा खिचर पिचर खिचर पिचर करोगे ना आप dashboards में तो आपको वो लुक अच्छा नहीं देंगी। तो मेक श्योर कि आप डिज़ाइंस को बहुत ज़्यादा क्लीन रख लो, रख रहा हो, रीडेबल रख रहा हो। फिर ये सब प्रोसेस के बाद हमारे चार्ट्स अपनी जगह पे बेहतरीन लगने लगेंगे और सेट हो जाएंगे। फिर हम एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक की तरफ चलेंगे, कलरिंग। कलरिंग एक सेपरेट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें मैं एक सेपरेट वीडियो डाल चुका हूँ। आप कहाँ से आप अपने dashboards के कलर्स चूज़ कर सकते हो अपने डिज़ाइंस के अकॉर्डिंग और अपने dashboards को देख सकते हो बनने से पहले। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है आप जाके देख सकते हो। तो हम धीरे धीरे अपने चार्ट्स को कलर कर लेंगे अपने कलर के अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ पे डार्क ब्लैक यूज़ किया है और हल्के से ग्रे कलर यूज़ किए हैं बिकॉज यहाँ पे मेरा जो थीम लुक है मेरा यही है। आपके केस में डिफरेंट कलर भी हो सकते हैं, तो आप हमेशा कलर को सिंक रखने की कोशिश करो तो आपका dashboard अट्रैक्टिव लगेगा। अगर मैं यहाँ पे रेड कलर यूज़ करता, जाहिर सी बात है बहुत ख़राब लगते। तो कलर्स हमेशा आप अच्छे यूज़ करो, रिलेटेड कलर यूज़ करो। तो कलर्स मैं डालने के बाद मैं चलूँगा जो मैंने ऊपर स्लाइसर डाला था वो।
तो मेरे केस में मैंने ईयर स्लाइसर लिया है, आपके केस में कोई और मंथ स्लाइसर या फिर कोई कैटेगरी स्लाइसर भी हो सकता है, तो आप कोई भी ले सकते हो। तो स्लाइसर मैंने लेने के बाद इसको टाइल वाले में कन्वर्ट कर दिया है। तो मुझे यहाँ पे टाइल वाले पसंद आए because ये मेरी थीम से थोड़ा सा हल्का सा मैच कर रहे थे। तो ये वाले स्लाइसर्स मैंने यूज़ किए और इसके बाद हम चलेंगे अपने टाइटल पे। तो टाइटल में हमने थोड़ा सा रिलेट रखा है इस स्लाइसर से। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, मैं नॉर्मल टाइटल यूज़ करता, शायद वो टाइटल मुझे इतना पसंद ना आता या वो इतना अट्रैक्टिव ना लगता, तो मैंने बॉक्स में टाइटल को डाल दिया। फिर हम एक आइकन चूज़ कर लेंगे। तो मैंने एक आइकन यूज़ किया है ड्रॉप डाउन के लिए। तो ये आइकन आप जब यहाँ पे लगाओगे तो देखो आप, आप हेडर मैच कर रहा है हमारी थीम से, तो अब बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है। इसके बाद आपको नज़र आ रहे होंगे आइकन्स के साइज़ मुझे यहाँ पे पसंद नहीं आ रहे हैं, तो मैं धीरे धीरे आइकन्स को चेंज करूँगा, उनको अच्छे से सेट कर दूँगा ताकि वो अब मेरे सही लगे। तो हमेशा आप नोटिस करना, जब जब आपके आइकन छोटे होंगे तो आपके आइकन्स ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो आप आइकन्स को छोटा रखें, मेंटेन रखें नंबर की हाइट से। अगर आपके नंबर की हाइट से ज़्यादा आइकन्स विथ बढ़ी जाएगी तो आइकन्स आपके अट्रैक्टिव नहीं लगेंगे। उसके बाद हम चलेंगे इमेज पे। हम एक इमेज चूज़ करेंगे हमारे बैकग्राउंड में। हमारे बैकग्राउंड में बैकग्राउंड में इमेज मैंने यूज़ करी है, तो ये इमेज आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा लिंक, उससे जाके आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद हम आ, हमारे जो नंबर्स हैं ऊपर वाले, इनको थोड़ा ऊपर ले जाएंगे because यहाँ पे मुझे सही नहीं लग रहा है जो कि कार के ऊपर आ रहा है। तो हमें इमेज को शो शो करना है, अगर उसके ऊपर आएंगे तो नंबर्स अच्छे नहीं लगेंगे। उसके बाद आपने देखा होगा ऊपर स्लाइसर, उसका कलर वाइट जा रहा है जो कि पसंद नहीं आ रहा है, जो कि बुरा लग रहा है। तो जब बुरा लगेगा तो मैं इसको चेंज करूँगा, मैं इसको करूँगा ट्रांसपेरेंट। इसमें कोई ऑप्शन नहीं है ट्रांसपेरेंट का, तो मैं बैकग्राउंड का कलर इमेज के बैकग्राउंड के कलर की तरह रख दूंगा, तो ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगेंगे। ठीक है, उसके बाद हमारे आइकन्स और इसमें थोड़ा गैप बनाएंगे because gap होना बहुत ज़रूरी है। हमें पूरे जगह को कवर करना है because जगह जब कवर होगी या फिर स्पेस बहुत ज़्यादा दिखेगा तो बहुत बेकार लगेगा। तो अब स्पेस को कवर करने की कोशिश करो, ज़्यादा स्पेस ना दिखे। फिर चलते हैं हमारे स्लाइसर पैनल के ऊपर। स्लाइसर पैनल हमारा बहुत अट्रैक्टिव होने वाला है। उसके लिए मैंने एक शीट ले ली, एक शेप ले ली, उसको कवर कर दिया ऊपर, उसका कलर ट्रांसपेरेंट कर दिया। तो अब ये मेरी लेयर हो गई। अब मैं इसके ऊपर जब स्लाइसर पैनल अपना रखूँगा तो वो ज़्यादा विजिबिलिटी देगा, तब के जबकि पहले नहीं देता because वो सब उसको कवर अप करता, ओवरले करता, बहुत बेकार लगता। तो मैंने एक लेयर इसलिए इसके ऊपर रखी ताकि वो अच्छी विजिबिलिटी दे मेरे स्लाइसर पैनल को। उसके बाद हम शेप के साइज़ को एडजस्ट करेंगे अपने अकॉर्डिंग। आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। आपके अगर बहुत ज़्यादा स्लाइसर्स हैं, बहुत ज़्यादा फिल्टर्स यूज़ कर रहे हो तो आप उनको अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो ये आपके अकॉर्डिंग हो सकते हैं। मैं उसको थोड़ा थोड़ा मैच करने की कोशिश करूँगा थीम के कलर से। थीम के कलर से मैच होना बहुत ज़रूरी है। और ये अगर मैं इसको हाइड एंड शो करूँगा तो ये हाइड एंड शो हो जाएगी।
फिर चलते हैं जर्नल में, और जर्नल में जाके हम इसकी हाइट को या विड्थ को एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। फिर हम एक क्रॉस आइकन ले लेंगे जिससे हम स्लाइसर पैनल को ऑफ कर सकते हैं, मीन्स क्लोज कर सकते हैं। आइकन चूज़ करके उस वाले बटन के ऊपर जो ड्रॉप डाउन है उसके ऊपर रख देंगे, ताकि जब भी हम उसको ऑन करें तो ये वाला बटन हमारा शो हो जाए, और जब भी हम उसको ऑफ करें तो हमारा ड्रॉप डाउन बटन शो हो, जैसे कि हम करते हैं हमारी सारी वीडियोस में। तो अगर आपने हमारी वीडियोस देखी हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या कर रहा हूँ। तो फिर अगर आप देखोगे कि हमारा स्लाइसर पैनल सेट हो गया है, फिर हम चलेंगे स्लाइसर्स पे। स्लाइसर डालना भी ज़रूरी है, तो हम एक एक करके अपने अकॉर्डिंग स्लाइसर्स लेंगे। इन केस आप में कोई और हो सकते हैं स्लाइसर्स या फिर आप किसी और तरीके से रखना चाहते हो तो आप सेट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ये बस आपको एक आइडिया देने के लिए कि आप ऐसे सेट कर सकते हो। आप ड्रॉप डाउन ही रख सकते हो या फिर आप कोई दूसरा स्टाइल यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं तीन आइकन्स यहाँ पे, तीन स्लाइसर्स यूज़ कर रहा हूँ। एक रीजन का यूज़ कर रहा हूँ, एक पेमेंट मेथड का, एक कस्टमर का। कस्टमर में आपने देखा होगा वीडियो में स्टार्टिंग में हमने एक सर्चिंग वाला यूज़ किया है, तो वो सर्चिंग वाला आप यूज़ कर सकते हो, जो कि अगर आपके पास लॉगिन कर रखा है आपने तो आपको Power BI में उसमें मिल जाएगा, तो आप उससे वो वाला निकाल सकते हो सर्च वाला। तो मैं इसको पहले सेट कर लेता हूँ, इसकी विड्थ वगैरह, इसके टेक्स्ट का कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि ये विजिबल हो। तो मैंने यहाँ पे वाइट कलर टेक्स्ट यूज़ किया। टाइटल में मैंने हल्का सा जो क्रीम कलर होता है या गोल्ड कलर होता है उसको यूज़ किया है, थोड़ा सा डिफरेंट because वो टाइटल है डिफरेंट यूज़ इसलिए किया मैंने। तो ये भी मेरा थीम से मैच कर रहा है। तो हम दोनों स्लाइसर्स को सेट कर लेंगे। तो अब मेरा एक रीजन वाला, एक शिप मोड वाला, दो स्लाइसर्स हो गए। नीचे मेरा कस्टमर वाला स्लाइसर्स है। तो यहाँ पे हमें, हमने तीन स्लाइसर सेट करें। तो कस्टमर वाले के लिए मैं एक सर्च बार इसलिए यूज़ कर रहा हूँ ताकि कस्टमर की मेरी कैटेगरी बहुत ज़्यादा है। अगर मुझे अपने अकॉर्डिंग कैटेगरी चाहिए, मैं सर्च करके वहाँ से कस्टमर को आ, निकाल सकूँ मेरे अकॉर्डिंग। तो ये भी एक अच्छी टेक्निक है dashboard में अप्लाई करने के लिए। अगर आप, क्योंकि ये बहुत लेंथी काम है, अगर मैं सर ढूंढ रहा हूँ एक कस्टमर को ढूंढे जा रहा हूँ, ढूंढे जा रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे ये वाली चीज़ें यूज़ कर सकता हूँ <clears throat> फॉर गुड टेक्निक। तो ये बेटर टेक्निक है dashboard में अप्लाई करने के लिए, आप अप्लाई कर सकते हो। आप फ्रीली होते हो जब आप dashboard को डिज़ाइन कर रहे होते हो, तो आप ये सब चीज़ें यूज़ करो, variety type of slicers use करो, नई नई चीज़ें यूज़ करने के ट्राई करो जिससे आपके dashboards और अट्रैक्टिव लगे। तो मैं हमेशा ये टेक्निक यूज़ करता हूँ, मेरा जो मन करता है मैं करता हूँ, मैं डिज़ाइन करता हूँ। तो हमें अगर आप आगे भी जाओगे आपके बहुत काम में आने वाली है। तो हम चलेंगे फिर इसको हाइड एंड शो करने, बट उससे पहले मैं इस बता दूं आपको कि इस वाले पे हम ऑलरेडी एक वीडियो डाल चुके हैं। अगर आपको ये पता करना है, because ये बहुत लंबा काम है, इसमें इस वीडियो में बताऊंगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप उसमें जाके देख सकते इस स्लाइसर पैनल को ऑन और ऑफ कैसे करना है। तब तक के लिए मैं इस पर अभी टाइटल रख देता हूँ डार्क वाला, ताकि आपको पता लग पाए मैंने इसको कैसे यूज़ किया। तो मैंने ग्रुप में डाल दिया था इस वाले टाइटल को भी, तो मैं जब भी मैं शो कर रहा था तो ये वाला टाइटल मेरा शो हो रहा था और जब भी मैं हाइड कर रहा था वो मेरा जो पीछे टाइटल रखा है वो शो हो रहा था। तो मैंने इसको ऐसे हैंडल किया। आप जाके वीडियो देखो जो मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूँ, आपको उससे आइडिया मिल जाएगा। तो अभी मैं इन इस पेज को डुप्लीकेट बना लेता हूँ थ्री टाइम्स, बिकॉज मैंने यहाँ पे तीन पेज यूज़ किए। तो मैं डुप्लीकेट कर लूँगा एक एक करके तीन बार। तो डुप्लीकेट करने के बाद मैं इनमें बैकग्राउंड भी यूज़ करूँगा, डिफरेंट बैकग्राउंड जो मैंने इमेजेस निकाली हैं उनको। तो सबसे पहले मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ, डुप्लीकेट करता हूँ एक एक करके। जब मेरे तीन पेज हो जाएंगे, तीन पेज होने के बाद मैं सब में एक एक करके one by one image choose कर लूँगा जो मैंने तीन यूज़ किए। आप जाके इमेज सिस्टम से लोगे तो आपकी इमेज यहाँ पे शो हो जाएगी। आप फिट वाला, इमेज फिट वाला यूज़ कर लेना। फिर मैं जाके इनके नेम चेंज करूँगा, पेज के नेम, जो भी पेज के नेम होंगे आप अपने पेज का नेम अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। यहाँ पे मैंने अपने अकॉर्डिंग रखा है। हम चलेंगे बटन्स पे, तो यहाँ पे हम एक ब्लैंक बटन लेंगे जिसको हम बना सकें प्रीवियस। उसके बाद हम एक और बटन लेंगे जिसको हम बना सकें नेक्स्ट। तो जब भी मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा तो मेरी नेक्स्ट वाली स्लाइड आएगी, और जब भी मैं प्रीवियस बटन पे क्लिक करूँगा मेरी प्रीवियस स्लाइड आएगी। तो मैं ये काम करूँगा, तो मैं दो बटन को कॉपी पेस्ट करूँगा, फिर उनमें फिल की जगह मेरे आइकन्स यूज़ करूँगा जो मैंने आइकन्स डाउनलोड करे हैं, और उनको 50% ट्रांसपेरेंट रखूँगा ताकि वो मेरी थीम में ज़्यादा डार्क या वाइट कलर ना दिखाएं। तो उसके बाद मैं क्या करूँगा, इनको फिट वाला चूज़ कर लूँगा इमेज फिट पे, तो ये मेरे फिट हो जाएंगे। फिर मैं इनके इन दोनों के एक्शन ऑन करूँगा एक एक करके, ताकि मैं इनमें एक्शन परफॉर्म कर सकूँ नेक्स्ट पेज नेविगेशन वाला। तो मैं राइट वाले में चूज़ करूँगा नेक्स्ट पेज और लेफ़्ट वाले में चूज़ करूँगा लास्ट पेज, थर्ड पेज। जब भी मैं लेफ़्ट वाले पे क्लिक करूँगा मेरी वो फर्स्ट वाले मतलब लास्ट वाले पे चली जाएगी जो बैक वाला बटन है, और जो मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो नेक्स्ट टू पे ले जाएगी। तो मैं ऐसे ही सब में एक एक करके बटन्स में एक्शन चूज़ करूँगा। तो पेज नेविगेशन हम नॉर्मल यूज़ करते हैं, तो आप कुछ एडवांस लेवल का यूज़ कर सकते हो इस तरह का। तो जे ये अट्रैक्टिव भी लग रहा है और कुछ अच्छा सा प्यारा सा भी लग रहा है, सिंपल सा। जब भी मैं क्लिक कर रहा हूँ नेक्स्ट वाला पेज आ रहा है राइट वाले पे, और लेफ्ट वाले पे क्लिक कर रहा हूँ तो लेफ्ट लेफ्ट वाला आ रहा है। तो मैं इस तरह से मैंने इनको सेट कर लिया, इनमें एक्शन डाल दिया। तो एक्शंस आप यूज़ कर सकते हो। एक हम एक्शन इसके लिए ही बुक मार्क एक्शन यूज़ करते हैं, जो ड्रॉप डाउन बटन है, वो फिर वीडियो आप जाके देख लेना। तो यहाँ पे मैंने एक्शन सेट कर दिए हैं दोनों के, और यहाँ पे होवरिंग वाला की इफेक्ट डालेंगे इसके बाद, ताकि मैं जब भी इस पर ओवर करूँ बटन पे ये मेरा डार्क हो जाए। तो मैं जब जब इस पर ओवर करूँगा ये बटन मेरे डार्क हो जाएंगे, हल्का सा डार्क कलर देंगे मुझे, जो कि बहुत प्यारा लगेगा। तो अभी इनकी वो चेंज कर लेते हैं, रोटेशन। रोटेशन चेंज करने के बाद आप देखोगे मेरे बटन सेट हो गए, दोनों बटन्स एक दूसरे के साथ। तो अभी मेरी ये डिज़ाइंस लगभग तैयार हो गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।